Hi everyone, this is Pawan Sharma. एक और दिन निकल गया nifty का और banknifty का भी इनफैक्ट, और दोनों इंडेक्स उसी रेंज में ट्रेड कर रहे हैं। लास्ट हमने डिस्कस किया था nifty banknifty को वीकेंड पे, तो उस वीडियो का थंबनेल ये है, अगर आपने नहीं देखा उसको देखिएगा। वहाँ पर हमने डिस्कस किया था that Nifty का जो नीचे का रेंज है नाइनटीन टू हंड्रेड है, उस टाइम nifty ट्रेड कर रहा था थ्री हंड्रेड के आसपास, और nifty का जो अपर रेंज है नाइनटीन फोर हंड्रेड है। ये ब्रेक होता है तो नीचे गिरेगा, यहाँ से तो नॉन डिसिसिव था ही था, और अगर इसके ऊपर चला जाता है तो nifty थोड़ा सा राइज कर सकता है, अदरवाइज सेल ऑन राइज भी आपको यही मिलेगा। और आज भी आप देखिएगा उसी रेंज में उसी लेवल से nifty बार बार हिट करके नीचे की तरफ चला रहा है। अब आने वाला जो कल का दिन है, एक होता है जिसको आप कहते हैं follow through day. Follow through day, इसमें क्या होता है, वन टू फोर, मतलब हम एक से लेके चार दिन, तो हमारे पास में मंडे हो गया, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, तीन से चार दिन की कंसोलिडेशन, इसमें थ्री भी कर सकते हैं, थ्री टू फोर डेज कह सकते हैं, थ्री टू फोर डेज की कंसोलिडेशन आती है। ठीक है, तो कंसोलिडेशन का मतलब जैसे अभी चल रहा है कि एक दो तीन दिन तक उस रेंज में रहा, उस कंसोलिडेशन के बाद में अगर फोर से लेके सेवन कैंडल के बीच में एक ब्रेकआउट आता है तो वो एक नए ट्रेंड को ओरिजिनेट करता है। तो हमारे पास में क्या रह गया, एक और दिन रह गया which is Wednesday. कल भी रेंज बाउंड रह गया nifty, उसी लेवल को होल्ड करके नाइनटीन थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड के बीच में, और जो थर्सडे का सेशन है उसमें उसने नाइनटीन फोर को ब्रेकआउट कर दिया, तो हम मानेंगे कि हमारा जो राइज की तरफ है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड चला जो है शुरू हो गया है। इसी के बेसिस पे हमें आगे के ट्रेड देखने होंगे, बट अभी तो कल का दिन बाकी है और nifty भी रेंज बाउंड है, तो उसको देखते हुए थोड़ा सा और आप समझ लीजिएगा कि आपको होल्ड करने की ज़रूरत पड़ेगी। और मे बी देखिए आज कोई ट्रेड नहीं बना, कल कोई ट्रेड नहीं बना था कोई खास, हाँ छोटा मोटा ट्रेड बनता है, तो ऐसी मार्केट में अगर गलती से आपके स्टॉप लॉस हिट होते हैं तो बिल्कुल भी पैनिक मत कीजिएगा, आप सही कर रहे हैं। रेंज बाउंड मार्केट में अक्सर स्टॉप लॉस हिट होते हैं और उस टाइम पे अगर आप अवॉइड करेंगे ट्रेड करना तो आप एक अच्छे ट्रेडर हैं, लेकिन अगर आप एडिक्टेड हैं तो दो चार पाँच स्टॉप लॉस हिट आपके हो जाएंगे, कोई बात नहीं, एक अच्छी मूवमेंट आएगी, एक अच्छे सेटअप के साथ में आप उसको ट्रेड कर लीजिएगा, तो फिर आपको अच्छे जो आगे की मूवमेंट होगी राइजिंग साइड में फॉलिंग साइड में, वो आपको अच्छा प्रॉफिट प्रोवाइड करेंगे। दो तीन स्टॉप लॉस जो आपके हिट हुए हैं वो आपके कवर भी हो जाएंगे। तो अब कल का दिन भी हम इन्हीं लेवल को देखते हुए ट्रेड करेंगे। और फ्रेंड्स जो भी लेवल हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, ये जितने भी लेवल्स हैं ये आपके लिए बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। So if in case you are taking a trade on this recommendation then you must consult with your financial advisor before taking those. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले तो एक छोटा सा काम कीजिएगा, अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करेंगे, और कोई भी अगर आपकी क्वेरी क्वेश्चन है उसको कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वो भी लिखिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़ेगा।
And in case you are looking for live support in market then you must join our Telegram, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अदरवाइज वूडू ट्रेडिंग आप सर्च करेंगे वहाँ भी आपको देखने को मिल जाएगा। और गाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे कुछ और लिंक्स अवेलेबल हैं, हमारे ऐप के लिंक हैं एंड डीमेट अकाउंट्स के, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब अगर कल को देखेंगे तो कल हम क्या जो है कैसे ट्रेड करेंगे पहले देखिएगा। ये nifty का थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम है। आपको याद होगा हमने एक लाइन ड्रॉ किया था जो टॉप से लेके बॉटम तक चला था, तो मैं वापस उस लाइन को ड्रॉप कर देता हूं जैसे देखिएगा। यहाँ पे नोटिस करें, ये हमने ट्वेंटी का हाई था, उसके बाद एक हाई कर, फिर एक ये, आज भी उसी लेवल के हमने कल क्या था नाइनटीन फोर फोर्टी तक जा सकता है। आज कितना हाई बना था, I think four thirty four forty तक ही हाई बनाया और वहीं से उसने डिप किया। तो ये जो लाइन है ये कल भी हमारे लिए, ये मैंने आपको टेलीग्राम पर भी स्क्रीनशॉट शेयर किया था, ये लाइन अभी भी हमारे लिए इंटैक्ट रहेगी और इसी के बेस पे हमारा बाय बनेगा। तो कल अगर ये लाइन ब्रेक करता है nifty, ब्रेक करने के बाद में इसको होल्ड कर लेता है। अच्छा, यहाँ पे दो तरह के ट्रेड बनते हैं। एक तो क्या होता है, स्टॉक ऐसे चल रहा है, ब्रेक किया, टच किया, भागा। यहाँ पर कभी कभी हम ट्रेड नहीं ले पाते, तो कोई पैनिक मत कीजिएगा। इसको ब्रेक किया, होल्ड किया, एक दो बार उसी रेंज में ट्रेड किया और भागा, ये बेस्ट ट्रेड होता है। इसका लॉजिक बताऊं बेस्ट क्यों होता है। मेरे लिए बेस्ट का मतलब ये होता है जहां पर स्टॉप लॉस छोटा हो। जीरो कुछ नहीं होता, हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता, जीरो लॉस कोई ट्रेड सेटअप नहीं होता, बट हाँ मिनिमम लॉस यहीं पे आपको निकलेगा। तो ऐसा कुछ पैटर्न बनेगा तो एक बेहतरीन बाय आपके लिए निकल के आएगा। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे, आपको याद है thirteen sorry nineteen three eighty, not thirteen, nineteen three eighty का लेवल आपको याद है, और सिक्सटी का तक रख लीजिएगा थ्री सिक्सटी। ये रेंज या ये जोन जो है हमारे लिए हेल्प करेगा सेलिंग साइड में, और इसको ब्रेक करने के बाद में हमारा सेल बनेगा nifty के अंदर। ऊपर की तरफ आप चाहें तो इसमें फोर हंड्रेड के ऊपर आप बाय कर सकते हैं। इट पहला टारगेट आपका फोर फोर्टी, फोर फिफ्टी का रहेगा, तो चालीस पचास पॉइंट का ही आपको टारगेट मिलेगा। पेशेंस रखते हैं, मैं नहीं लूंगा ट्रेड, मैं तभी ट्रेड लूंगा जब एक पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करके nifty उसके ऊपर क्लोज करेगा या नीचे की तरफ क्लोज करेगा। तब तक जो पुराने ट्रेड हमारे चले आ रहे हैं हम उन्हीं को कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज सारा फोकस रखूंगा स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट पे, उन्हीं के ट्रेड लेते हैं। तो मैं आपको भी यही कहूँगा, आप भी यही फोकस करें, तो कोशिश करें इस लेवल को ब्रेक होने के बाद ही आप ट्रेड लें, और ये नीचे की तरफ ब्रेक होने के बाद में आप इसका सेल इनिशिएट कर सकते हैं nifty के अंदर। बात करते हैं banknifty के बारे में। banknifty में हमने क्या डिस्कस किया था? banknifty में हमने फोर्टी फोर थाउजेंड का एक क्रूशियल लेवल था। ऊपर की तरफ फोर्टी फोर वन हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड पे हमने बार बार सेल ऑन राइज की बात कर रहे थे, आज भी वही हुआ। आज मैंने टेलीग्राम में आपको यही कहा था कि आप फोर्टी फोर वन हंड्रेड पे सेल ऑन राइज कर सकते हैं। अब नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे ये कुछ ऐसे बना रहा है, तो ये क्या हो गया आपका थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पर आपका ये बन रहा है डबल टॉप, और ये एग्जैक्टली नेक लाइन पे हमारा आ गया है। और ये जो नेक लाइन है ये फोर्टी थ्री नाइन फिफ्टी पे नजर आ रही है। करंट क्लोजिंग कहाँ पर है, that is somewhere close to forty four thousand ही। तो और ऊपर की तरफ फिर आप क्या कीजिएगा, मैं कहूँगा आप यहाँ कर लीजिएगा ताकि कुछ नहीं तो हंड्रेड पॉइंट्स तो हमें मिल ही जाएँ। अदरवाइज अगर आप ट्रेड नहीं मिलेंगे तो भी ठीक है, क्योंकि अभी मार्केट रेंज बाउंड है, अननेसेसरी का क्यों ब्रोकरेज जनरेट करें जबकि आपको ट्रेड नहीं मिलना है क्लियर वाला। तो फिर भी अगर ट्रेड लेना है तो ये दो लेवल हमारे लिए काम करेंगे, इसके नीचे आठ सौ है और इसके ऊपर दो सौ है, ये हमारे टारगेट रहेंगे। प्लस माइनस एटी का आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा Banknifty के अंदर। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा A U bank. A U bank में देखेंगे एक बड़ा सा राइज, उसके बाद में ये इस टाइप का कंसोलिडेशन, ये एक हालांकि एक फ्लैग पैटर्न है जो हमारा आ, मैं कहूँगा बीरिश फ्लैग पैटर्न है। अगर फ्लैग पैटर्न ऐसे बनता है तो बुलिश होता है और अगर ऐसे बनता है तो वो बीरिश कहलाता है। बट फिर भी वन डे टाइम फ्रेम पे आप चेक करेंगे तो ये बुलिश ही नजर आ रहा है और क्लैरिटी भी हमें दोनों तरफ से प्रोवाइड कर रहा है, इसलिए हमारे लिए ठीक रहेगा। ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे सेवन थर्टी का लेवल है और नीचे की तरफ सेवन ट्वेंटी फोर का है, ट्वेंटी फाइव का लेवल है, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर। तो इसके ऊपर और इसके नीचे हमारा बाय और सेल इनिशिएट रहेगा ए you bank के अंदर। उसके बाद हमारे पास में अगला ट्रेड रहेगा that will be Indian Hotel. Indian Hotel में अगर आप चेक करेंगे तो यहां से नोटिस करें एक फॉल, फिर एक डबल बॉटम बना के राइस, उसके बाद में एक ये हमारा डबल बॉटम। अब डबल बॉटम पे क्या होता है, जितना हमारा ये वाला पार्ट होता है इतना ही हमारे पास में ये एक अच्छा सा राइज मिलता है। तो नोटिस करें थ्री सेवेंटी सेवन से लेके थ्री एटी थ्री, छः से सात पॉइंट दो परसेंट के आसपास। ऊपर देखें तो यहाँ भी इतना ही उसको मिल गया है। अब ये क्या होगा, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे ऐसे and that is coming around three ninety, three eighty nine, three ninety. इसके ऊपर आपका बाय सेल इनिशिएट होगा। और नीचे की तरफ अगर आप इसको ऐसे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ भी देखिएगा काइंड ऑफ फ्लैग पैटर्न ही बना रहा है और ये थ्री एटी सेवन को रिप्रेजेंट कर रहा है नीचे तरफ। अगर ये ब्रेक हो जाएगा तो इसमें आपका सेल बनेगा और उसी बेस पे आपका ट्रेड बनेगा। उसके बाद हमारे पास बन रहा है that will be I T C. I T C में देखिएगा ये वाला है। वैसे तो I T C में तो मुझे ज़्यादातर बाय ही लग रहा है, रीज़न बीइंग अभी रिसेंटली जो ये डीमर्जर की बात हुआ था उसको मार्केट ऑलमोस्ट कंज्यूम कर चुका है, मार्केट कैप ऑलरेडी बहुत बड़ा हो चुका है और कुछ कंपनीज को भी बीट कर दिया इसने मार्केट कैप में। Looking at all these levels I would say we should look for buying only. अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, four forty five, four fifty five है ऊपर और नीचे तरफ नोटिस करें फोर फिफ्टी टू। बस ये दो लेवल आपके लिए नज़र आ रहे हैं और इसी के बेस पे आपका ट्रेड बनेगा। और मैं कहूँगा हम ज़्यादा फोकस करेंगे बाई साइड पे, because इतने बड़े फॉल के बाद शॉर्ट कवरिंग में थोड़ा सा अच्छे मूवमेंट आपको ऊपर की तरफ देखने को मिलेगी। तो ये लेवल हमारे लिए काम करेंगे। हालांकि मैं थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे आपको दिखा रहा हूँ, जब इसको हम नीचे जो आपके लेवल्स आते हैं वो ज़्यादा क्लियर रहेंगे। उसके बाद हमारे पास में अगला स्टॉक रहेगा that would be M F S L. M F S L में देखिएगा यहाँ से ये वाला हाई बनाया इसने रिसेंट, उसके बाद एक फॉल आया, उसके बाद देखिएगा ये एग्जैक्टली एक राउंडिंग टॉप बना है उसी लेवल से। अब ये लेवल आपके लिए बन जाएगा सपोर्ट, और आपको ये पता होना चाहिए सपोर्ट ब्रेक होने के बाद में सेल बनता है और सपोर्ट पे कोई भी अगर बाउंस बैक आता है वो होता है बाय। तो ये दोनों तरफ से हमारे लिए क्लियर इंडिकेशन प्रोवाइड कर रहा है बाय और सेल का। तो ये ऐसे और फिर नीचे ऐसे, तो ये रहेगा हमारा एम एफ एस एल में। तो गाइस ये रहेंगे हमारे एनालिसिस फॉर टुमारो। और जाने से पहले चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। Until then take care, have a nice day, bye bye.